न्यूजिलैंड की जीत से पॉइंट स्टेबल में उलट-पलट, पूरा पाकिस्तान फुट-फुट कर रोया, अब पाकिस्तान को सेमी फाइनल में जाना है तो करना होगा ये काम। न्यूजिलैंड ने गुरुवार को श्रीलंका के खिलाफ वर्ल्ड कप 2023 के अपने आखरी लीग मैच में शांदार जीत दर्ज की है श्रीलंकाई टीम इस मैच में 171 रंड बना कर ही सिमट गई थी जवाब में न्यूजिलैंड की टीम ने 24 ओवर में 5 विकेट गमवा कर 5 विकेट से मैच अपने नाम कर लिया है पहले 4 मैच न्यूजिलैंड ने लगातार जीते थे उसके बाद लगातार 4 हार उसे मिली थी अब कीवी टीम ने 5 वी जीत दर्ज की है इस जीत के साथ उसका नेट रं रेट और सेमी फाइनल की उम्मीदें काफी ठोस हो गई है क्योंकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान अगर अपने आखिरी मैच जीतते भी हैं तो उनका नेट रं रेट बहुत कम है क्या है पॉइंट स्टेबल का हाल अगर पॉइंट स्टेबल की बात करें तो पहले दूसरे और तीसरे स्थान पर क्रमशा भारत साउथ अफरीका और अस्ट्रेलिया मौजूद है ये टीमे सेमी फाइनल का टिकट भी हासिल कर चुकी है अब इस जीत के साथ न्यूजी लैंड ने भी नंबर चार पर अपनी दावेदारी मजबूत कर लिया है लेकिन अभी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के आखिरी मैच से पहले कुछ कहां नहीं जा सकता है हालां कि कीवी टीम नेट रन रेट में दोनों से बेहद आगे है न्यूजी लैंड ने ये मैच 23.2 ओवर में ही जीत लिया है यानि अब पाकिस्तान के लिए सेमी फाइनल में पहुँचना बेहद मुश्किल होने वाला है ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान अपना आखिरी मैच जीत कर भी बाहर हो जाए अगर पाकिस्तान को सेमी फाइनल में जाना है तो 270 रनों से जितना होगा